सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के जम्मू बेंच ने आज सब इंस्पेक्टर्स की सिलेक्शन ऑब्लिक अपॉइंटमेंट, सिलेक्शन भी हुई थी और सिलेक्शन के बाद इन तमाम सब इंस्पेक्टर्स की अपॉइंटमेंट भी हुई थी, उस लिस्ट को कॉश किया है। और कॉश करने के बाद उन्होंने ये कहा है कि जो सिलेक्शन लिस्ट सब इंस्पेक्टर्स की एग्जीक्यूटिव पुलिस में और आर्म्ड पुलिस में, जम्मू जम्मू कश्मीर पुलिस में advertisement number pers A four hundred oblique two thousand sixteen oblique seven five three zero three four hundred three तीस दिसंबर दो हज़ार सोलह को जो एडवर्टीजमेंट नोटिस, जिस एडवर्टीजमेंट नोटिस के नतीजे में आर्म्ड और एग्जीक्यूटिव पुलिस के सब इंस्पेक्टरों की एक सिलेक्शन लिस्ट जारी की थी, जिसके बाद उनको अपॉइंट भी कर दिया गया था, उसको कॉश किया है, सेट असाइड किया है। और ऑफिशियल रिस्पोंडेंट्स, यानी ऑफिशियल रिस्पोंडेंट्स में आपकी इतला के लिए मैं बता दूं कि ऑफिशियल रिस्पोंडेंट्स में state government through commissioner secretary home, DGP J&K police, chairman police recruitment board, ADGP armed और उसके अलावा और भी कई नाम हैं, ये सारे नाम मैं पढ़ूंगा नहीं। सीधा आपको मैं ये बताऊं कि इन तमाम को ये कह दिया गया है कि सब इंस्पेक्टर्स की जो सिलेक्शन लिस्ट थी उसको कॉश किया जा रहा है, उसको सेट असाइड किया जा रहा है और ऑफिशियल रिस्पोंडेंट्स को यानी जम्मू कश्मीर पुलिस को ये आदेश दिए गए हैं कि आप सिलेक्शन लिस्ट दोबारा से लॉ और रूल्स के मुताबिक जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी तैयार करें और जिस भी दिन आपको इस ऑर्डर की सर्टिफाइड कॉपी मिलती है उस दिन के फ़ौरन बाद जो है आप इस लिस्ट को तैयार करना शुरू करें। आप की इतला के लिए बता दूं मैं कि आज ये जो CAT में जजमेंट है ये डिलीवर की थी मिस्टर राकेश सागर जैन जो जुडिशल मेंबर हैं, और उन्होंने आज ये जजमेंट डिलीवर की। और इस जजमेंट में मैं आपको ये भी बता दूं कि CAT जम्मू में दो मेंबरान हैं, एक मेंबर हैं मिस्टर राकेश सागर जैन जो जुडिशल मेंबर हैं और दूसरे हैं मिस्टर आनंद माथुर जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेंबर हैं। तो आज ये जजमेंट जो है, जजमेंट की कॉपी बिल्कुल मेरे सामने है। इस जजमेंट के मुताबिक ये एप्लीकेंट थे ऋषभ शर्मा और उनके साथ सात और लोग थे जिन्होंने ये केस फाइल किया था और इस केस में additional advocate general Amit Gupta official respondent थे। हाई हाई कोर्ट की जो ऑर्डर शीट है उस ऑर्डर शीट के मुताबिक ये 630 ऑफ 2019 केस था और इसमें यह भी कहा गया है कि रजिस्ट्री जो ऑनरेबल हाई कोर्ट की है, रजिस्ट्री के मुताबिक नोटिस जो है प्राइवेट रिस्पोंडेंट्स को भेजे गए थे रजिस्टर्ड पोस्ट से 15 मार्च 2019 को और वो आज तक वापस नहीं आए, which had ना वो नोटिस सर्व किए गए, अनसर्व्ड नोटिस वापस नहीं आए, स्टेच्यूटरी पीरियड खत्म हो गया था। लेकिन रिस्पोंडेंट नंबर पाँच, सात, आठ, नौ, अठारह, सत्ताईस, उनतीस, बत्तीस, तैंतीस वो सभी रिस्पोंडेंट जो है इन पर्सन सामने इन पर्सन आ गए और इन पर्सन यानी कोर्ट के समक्ष पेश हुए। ये आपको ये भी बता दें कि मामला असल में ये है कि एक एडवर्टीजमेंट नोटिस 30 दिसंबर 2016 को इशू किया गया। इसमें एप्लीकेशंस इनवाइट की गई sub inspector executive armoured wing Jammu Kashmir police की। एप्लीकेंट जो थे, जिन्होंने गुजारिश की थी, जिन्होंने केस फाइल किया था, उन्होंने ये कहा था कि आप सिलेक्शन और उसके बाद जो अपॉइंटमेंट हुई है प्राइवेट रिस्पोंडेंट्स की चार से अड़तीस तक, ये चार से अड़तीस तक नाम हैं पूरे मेरे पास, तभी मैंने पहले आपको कहा था मैं कि मैं नाम नहीं पढ़ूंगा। इसमें जो रिस्पोंडेंट्स में हैं उनका नाम सुधीर सिंह चाणक, इबरारुल हक, नीरज परिहार, अरविंदर सिंह, विकास खुल्लर, देविंदर सिंह, अभिनव कोतवाल, अथर नज़ीर लोन, अनिल परिश अनिल परिहार, अब्दुल सत्तार, मशकूर अहमद, इशफाक अहमद, साकिब हसन, साहिल भगत, आशिक हुसैन भट्ट, स्टेंजन जांगपो, शेख शकील अहमद, मोहम्मद यूसुफ लोन, बलबीर सिंह, शेराज अहमद, रजत शर्मा और बहुत सारे नाम हैं, अड़तीस तक नाम हैं। जैसे मैंने आपको कहा कि इसमें इन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि चार से अड़तीस तक जिन प्राइवेट रिस्पोंडेंट्स को सब इंस्पेक्टर भर्ती किया गया उनको लेकर एप्लीकेंट्स का ये इल्ज़ाम था। उन्होंने ये कहा था कि इलीगली, आर्बिट्रेरी और अनजस्टिफाइबली उनको सिलेक्ट किया गया है, सब इंस्पेक्टर उनको सिलेक्ट किया गया है। और उन्होंने ये भी कहा था कि अच्छा, इन्होंने ये कहा गया कि जो रिस्पोंडेंट नंबर टू है, यानी जम्मू कश्मीर पुलिस को लेकर उन्होंने ये कहा कि जो पिटिशनर्स हैं, जिन लोगों ने पिटिशन किया था, उन्होंने कैटेगरी वाइज जो ब्रेकअप था उसको डिस्टर्ब किया। जो ऑलरेडी उन्होंने एडवर्टाइजमेंट नोटिस में कहा था कि ये कैटेगरी वाइज ब्रेकअप है, इतनी पोस्टें ओपन मेरिट में होंगी, इतनी कैटेगरी में होंगी, ठीक है। उन्होंने कहा, एक इल्ज़ाम तो ये था कि उन्होंने इसको वायलेट किया और उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस, जो जिस सिलेक्शन प्रोसेस को इन्होंने क्वेश्चन किया था, इलीगली इन्होंने क्या किया, directing the quota meant for the petitioners to the private respondents. ये कोटा उन प्राइवेट पिटिशनर्स का था, उस कोटे को प्राइवेट रिस्पोंडेंट्स को दे दिया गया। एप्लीकेंट ने ऑफिशियल रिस्पोंडेंट्स को ये भी कहा था, यानी जम्मू कश्मीर सरकार से ये भी गुजारिश की थी जिन लोगों ने केस फाइल किया था कि आप पिटिशनर्स को सिलेक्टेड और appointed against the post of sub inspector consider करें, ये भी कहा गया था। हालांकि CAT ने जो कहा है, CAT ने सिलेक्टेड और अपॉइंटेड की तो बात ही नहीं की है, यानी जो पिटिशनर है उनको लेकर ये CAT ने नहीं कहा है कि ये सिलेक्ट हो गए, ये अपॉइंट हो गए, बल्कि CAT ने जम्मू कश्मीर पुलिस को ये कहा है कि आप ज़ाब्ते के मुताबिक, कानूनों के मुताबिक आपने जो कैटेगरी को लेकर वायलेशंस की हैं, उन वायलेशंस को आ, उन उन वायलेशंस को ध्यान में रखते हुए आप देखें कानून और ज़ाब्ते के मुताबिक क्या किया जाना चाहिए, वही कहिए आपने कानूनों का उल्लंघन किया है, हम इस उल्लंघन का नोट लेते हैं। आ, ये भी चीज़ें जो सामने, जो चीज़ें नोट की आ, CAT ने, पहली बात CAT ने ये कही कि कैटेगरी वाइज ब्रेकअप जो है नोटिफाई जिन पोस्ट को एडवर्टाइज किया गया था आ, उसको नोटिफाई वो वो CAT की नज़र के सामने से गुजरा। क्लॉजेस कंडीशंस क्या थी एडवर्टीजमेंट की, उसे भी CAT ने स्टडी किया। स्पेशल रिक्रूटमेंट रूल के क्लॉजेस क्या थे वो भी CAT ने उस पर भी नज़र दौड़ाई। और उसके बाद सेटल्ड प्रिंसिपल ऑफ लॉ हो गया, कानून क्या कहता है, जो मामला बना, इस मामले में कानून क्या कहता है उस पर हमने नज़र दौड़ाई। तो अब जो मेरे सामने कैटेगरी वाइज ब्रेकअप आया है वो ये आया है कि एग्जीक्यूटिव में 275 ओपन मेरिट की पोस्टें थी, छियानवे आरबीए थी, 28 एसटी, उनतालीस एससी, एएलसी की 15 पोस्टें थी, ओएससी की 9 और चार सौ बयासी लोगों को सेलेक्ट करना था एग्जीक्यूटिव पुलिस में। आर्म्ड पुलिस में 100 पोस्टें ओपन मेरिट की थी, 35 आरबीए, 18 एसटी, 15 एससी, 5 एएलसी, 3 ओएससी और टोटल एक सौ छिहत्तर पोस्टें थी जो आर्म्ड पुलिस में एडवर्टाइज की गई थी। लेकिन जब सिलेक्शन की बारी आई, 275 पोस्टें आर्म्ड पुलिस की ओपन मेरिट में एडवर्टाइज की गई थी, लेकिन सिलेक्शन की गई 310 लोगों की, यानी 275 थी ओपन मेरिट में और इस ये जो मेरे पास ऑर्डर है, इस ऑर्डर के मुताबिक 310 पोस्टें जो हैं वो उन 310 पोस्टें फिलअप की गई। साफ तौर पर यहाँ ये नज़र आता है कि आर्म्ड पुलिस में 275 पोस्टें थी और 310 सिलेक्शनें हो गई, यानी 45 लोगों को जो सिलेक्ट किया गया वो एडवर्टीजमेंट नोटिस के ऐन मुताबिक नहीं किया गया। यानी ये 45 लोग जो 300, हालांकि देखिए ओपन मेरिट में अगर 375 पोस्टें तो 375 ही सिलेक्शंस होगी। छियानवे पोस्टें जो हैं थी आरबीए की, सिलेक्शन हुई कुल 77, 48 पोस्टें थी एसटी की, सिलेक्शन हुई 41, उनतालीस पोस्टें थी एससी की, सिलेक्शन हुई कुल 35, एएलसी की 15 पोस्टें थी, सिलेक्ट, सिलेक्ट हुए कुल उन पोस्टों के अगेंस्ट 12। इसी तरीके से ओएससी की 9 पोस्टें थी, सिलेक्शन हुई कुल 7 लोगों की, यानी आंकड़ा तीन सौ बयासी ही रहा, लेकिन किया क्या गया कि ओपन मेरिट में 45 सीटें बढ़ा दी गई। आरबीए से, जैसे मैंने आपको 21 पोस्टें आरबीए से काटी गई, 7 पोस्टें एसटी की काटी गई, 4 पोस्टें एससी की काटी गई, एएलसी की 3 पोस्टें काटी गई, ओएससी की चार, 2 पोस्टें काटी गई। तो कुल मिलाकर यह हुआ कि जब सिलेक्शन हुई, जो एडवर्टीजमेंट में जितनी जितनी पोस्टें जिस जिस कैटेगरी की थी, यानी कैटेगरी वालों का जो हक था इस, इस पिटिशन के मुताबिक, वो हक जो है ओपन मेरिट वालों को दिया गया। ये बेसिकली सारा मामला था। इसी तरीके से आर्म्ड में 100 पोस्टें एडवर्टाइज की गई थी, ओपन मेरिट में पैंसठ के पैंसठ की ही सिलेक्शन की गई। आरबीए में 35 पोस्टें इन्होंने एडवर्टाइज की थी, वहां पर चौवन आरबीए में सिलेक्ट किए गए। इसी तरीके से एसटी की 18 थी तो 25 सिलेक्ट कर दिए गए, एससी की 15 थी तो 19 सिलेक्ट किए गए, एएलसी की 5 थी तो 8 सिलेक्ट किए गए, 3 पोस्टें ओएससी की थी, 5 सिलेक्ट किए गए। टोटल एक सौ छिहत्तर थी, एक सौ छिहत्तर ही रही। यानी आर्म्ड में उल्टा हुआ कि ओपन मेरिट की पोस्टें जो है वो कम की गई और एग्जीक्यूटिव पुलिस में ओपन मेरिट की पोस्टें बढ़ाई गई। तो मामला यूं बना। क्लॉज नंबर 5 का रेफरेंस दिया है यहाँ पर कैट ने। क्लॉज नंबर 5 में उन्होंने क्लियरली कहा है कि जो कैंडिडेट है वो क्लियरली अपना प्रेफरेंस बताएगा कि क्या वो एग्जीक्यूटिव में जाना चाहता है या वो आर्म्ड पुलिस में जाना चाहता है, और ये दोनों चीज़ें वो क्लियरली ये प्रेफरेंस वो उस समय बताएगा जिस समय वो ऑनलाइन एप्लीकेशन फाइल करेगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन फाइल करने के बाद प्रेफरेंस का मेरिट की बुनियाद पर सिलेक्शन होगी।
एप्लीकेंट की सिलेक्शन होगी और यही इसी के और इसी बुनियाद पर एलोकेट की जाएंगी एग्जीक्यूटिव और आर्म्ड विंग्स। क्लॉज नंबर 8 जो एडवर्टीजमेंट का था वो ये था कि रिटन टेस्ट और वाइवा में और पर्सनैलिटी असेसमेंट टेस्ट में और उसके बाद vis-a-vis number of vacancies in their respective categories, उसके हिसाब से सब इंस्पेक्टरों की अपॉइंटमेंट होगी। उसके बाद J&K स्पेशल रिक्रूटमेंट रूल्स का हवाला दिया गया है। फिर प्रिंसिपल ऑफ लॉ की बात की गई है, उसमें उन्होंने कानून बताया है कि कानून साफ तौर पर यह कहता है कि कानून साफ तौर पर यह बता, बताता है कि वर्टिकल रिजर्वेशन में और हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में बिल्कुल फ़र्क है। सोशल रिजर्वेशन का जहां तक ताल्लुक है एससी का, एसटी का, ओबीसी का, वो आर्टिकल 16(4 के तहत वर्टिकल रिजर्वेशन है, यानी आप इनको वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल में कन्वर्ट नहीं कर सकते। और स्पेशल रिजर्वेशन है फिजिकली हैंडीकैप्ड महिलाएं हों, मर्द हों, उनके लिए स्पेशल रिजर्वेशन आर्टिकल 16(1 और 15(3 के तहत उनको हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन दिया जाता है। जहां पर भी ये CAT कह रहा है अपने ऑर्डर में, जहां पर भी वर्टिकल रिजर्वेशन एक बैकवर्ड क्लास के, बैकवर्ड क्लास को वर्टिकल रिजर्वेशन दी जाती है आर्टिकल 16(4 के तहत, candidate belonging to such backward class may compete for non reserved post. अब जो पोस्टें रिजर्व नहीं हुई है, कैंडिडेट एक बैकवर्ड क्लास का कैंडिडेट उन पोस्टों के लिए भी कंपीट कर सकता है। और अगर उनकी अपॉइंटमेंट नॉन रिजर्व्ड पोस्ट के अगेंस्ट अपने मेरिट पर होती है तो उनका नंबर कोटा के अगेंस्ट काउंट नहीं किया जाएगा। साफ तौर पर यह कि अगर आप बैकवर्ड क्लास में हैं और आपको वर्टिकल रिजर्वेशन है और जिस वक्त आपने इम्तिहान दिया, इम्तिहान में कामयाब होने के बाद आप अपने मेरिट की बुनियाद पर पांचवें छठे स्थान पर आते हैं, या शेड्यूल कास्ट कैटेगरी के या ओबीसी कैटेगरी के या एसटी कैटेगरी के लोग जो हैं, मान लीजिए ये अपनी मेरिट की बुनियाद पर 40 या 50 पोस्टें जो है ओपन मेरिट में ये आ जाते हैं। आप ये नहीं कर सकते हैं कि आप इनको ओपन मेरिट से उठाकर कैटेगरी में डाल दें। इनको कैटेगरी की इनकी सिलेक्शन जो है ओपन मेरिट में होगी तो वहां इनका कोटा कंसिडर नहीं किया जाएगा। देयरफॉर अगर एससी कैंडिडेट्स वो जो अपने मेरिट से ओपन कंपटीशन वैकेंसीज के अगेंस्ट सिलेक्ट हो जाते हैं, इक्वल हैं और या वो एक्सीड करते हैं जो सीट्स एससी के कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व की जाती हैं, तो इसका कतई ये मतलब नहीं होगा कि रिजर्वेशन कोटा जो एससी का वो फिल किया गया। इसको समझने की जरूरत है कि साफ तौर पर यह कहा गया कि अगर शेड्यूल कास्ट कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं वो ओपन मेरिट में सिलेक्ट हो गए, आपने उनका मेरिट उनकी कैटेगरी में, आप चाहते हैं कि कैटेगरी में शेड्यूल कास्ट कैटेगरी की कैटेगरी सिलेक्शन में 40 बच्चे आने चाहिए, लेकिन ओपन मेरिट में आप देखते हैं कि 52 बच्चे जो हैं, मैं मिसाल एक दे रहा हूं, 52 बच्चे शेड्यूल कास्ट कैटेगरी के आ गए हैं, 52 बच्चे आए हैं, तो आप ये नहीं कह सकते हैं कि एससी कोटा हमारा फिल हो गया।
वो ओपन मेरिट में आए हैं, अपनी काबिलियत के बलबूते पर ओपन मेरिट में सिलेक्ट हुए हैं, तो आप उनको ओपन मेरिट से एससी कैटेगरी में कंसिडर नहीं कर सकते हैं। ये बेसिकली कहने, ये बेसिकली CAT के ऑर्डर में साफ तौर पर कहा गया है। उन, इन्होंने ये कहा है कि रिजर्वेशन कोटा एससी का फिल नहीं होता, सारे का सारा रिजर्वेशन कोटा इंटैक्ट रहेगा, अवेलेबल रहेगा, in addition to those selected under open competition category. In addition, यानी उसके बाद ये भी कहा गया कि रूल्स पर जब हम नजर दौड़ाते हैं तो, uh, the process of selection can be said to consist of following steps. पहला स्टेप ये था, एक मास्टर लिस्ट, uh, जो है वो irrespective of preference, marking of category, ना कैटेगरी के बगैर, प्रेफरेंस के बगैर एक मास्टर लिस्ट तैयार की जाएगी। उसके बाद एक एक कैंडिडेट मास्टर लिस्ट से, से उठाए जाएंगे और ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस में डाले जाएंगे, एग्जीक्यूटिव में, आर्म्ड में। मिसाल के तौर पे 200 पोस्टें एडवर्टाइज हुई हैं एग्जीक्यूटिव में, 100 हुई हैं आर्म्ड में। ब्रेकअप है 200 का 150 ओपन मेरिट और 50 है कैटेगरी में। ब्रेकअप है 100 का 75 ओपन मेरिट और 25 है कैटेगरी में। अब आपने करना क्या है, पहले कंसोलिडेटेड लिस्ट 300 पोस्टों की बनानी है, ठीक है, और उसके बाद उस कंसोलिडेटेड लिस्ट में कैंडिडेट के नाम के सामने उसका प्रेफरेंस और उसकी कैटेगरी जो है दोनों चीजें लगानी है। उसके बाद मास्टर लिस्ट को आप डिस्ट्रीब्यूट करेंगे कि प्रेफरेंस की क्या है, एग्जीक्यूटिव में कितने और आर्म्ड में कितने। जब तक आपके 200 एग्जीक्यूटिव पूरे नहीं होते और 100 आर्म्ड एग्जॉस्ट नहीं होते। उसके बाद जो लेफ्ट ओवर कैंडिडेट्स हैं मास्टर लिस्ट में, ठीक है, आप उन कैंडिडेट्स में से निकालेंगे, pick out the candidates of other category, बाकी कैटेगरीज के कैंडिडेट्स आप निकालेंगे और उनको अपनी अपनी कैटेगरी में डालेंगे। उससे पहले आप ये नहीं कर सकते हैं। तो इन्होंने यहां पर ये, ये कहा गया है कि यहां पर जो सिलेक्शन का प्रोसेस इन्वॉल्व, सिलेक्शन का प्रोसीजर अडॉप्ट किया ऑफिशियल रिस्पोंडेंट्स ने, 275, अ, वैकेंसीज एडवर्टाइज की गई थी एग्जीक्यूटिव विंग में ओपन मेरिट में 310 लोग सिलेक्ट किए गए, जो पहले ही मैंने आपको कहा। ऑफिशियल रिस्पोंडेंट्स के मुताबिक एक्स्ट्रा सिलेक्शन जो पैंतीस कैंडिडेट्स की हुई है जो अल-, बाकी कैटेगरीज के हैं and vacancies in categories have been correspond. इन्होंने ये कहा, ऑफिशियल रिस्पोंडेंट्स ने ये कहा कि जो 35 कैंडिडेट्स ये बाकी कैटेगरीज थे वहां पर जो उनकी वैकेंसीज है वो हमने रिड्यूस की, क्योंकि हमने देखा कि ओपन मेरिट में ये लोग सिलेक्ट हो रहे थे। यानी आप इसको समझने की कोशिश कीजिए कि ओपन मेरिट की वैकेंसीज हमने इसलिए रिड्यूस कर दी क्योंकि एससी कोटा में, ओबीसी कोटा में, एसटी कोटा में जो बच्चे सिलेक्ट हो रहे थे, चूंकि वो सारे ओपन मेरिट में सिलेक्ट हो रहे थे, तो हमने क्या किया जी कि हमने ओपन मेरिट में देखा कि ये बच्चे सिलेक्ट हो रहे हैं, तो हमने कॉन्सिक्वेंटली क्या किया, एससी का कोटा कम कर दिया, ओबीसी का कोटा कम कर दिया। यानी साफ तौर पर आम जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर पुलिस ने कोशिश ये की कि जो बच्चे कैटेगरीज में हैं वो ओपन मेरिट में सिलेक्ट अगर हो गए हैं तो कैटेगरी से उनका जो कोटा होगा वो कम हो जाएगा, ये ऐसा कुछ किया गया है। अच्छा, उन्होंने कहा कि सेटल्ड लॉ है, the entire reservation quota will be intact and available in addition to those selected under open competition category, जो सेटल्ड लॉ है, ठीक है। और इसलिए इन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि और ज़्यादा बात करने और इंडिस्प्यूटेबली सिलेक्शन जो है वो रूल्स के तहत नहीं हुई है, सेटल्ड लॉ के तहत नहीं हुई है, और जो वैलिडिटी है सिलेक्शन लिस्ट की, जो in pursuance to advertisement notice number भी दिया गया है, उसको we can not uphold this, हम इसको कायम नहीं रख सकते हैं। इन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो सब इंस्पेक्टर एग्जीक्यूटिव और आर्म्ड पुलिस में, जम्मू कश्मीर पुलिस में एडवर्टीजमेंट नोटिस फलाना के तहत 2016 में तीस बारह दो हज़ार सोलह को लगाए गए थे, वो क्वॉश होता है, सेट असाइड होता है। और ऑफिशियल रिस्पोंडेंट्स को ये कहा गया है आप सिलेक्शन लिस्ट फ्रेश तैयार करें, कानून और जाब्ते को ध्यान में रखते हुए जितना जल्दी हो सके इस ऑर्डर की कॉपी मिलने के बाद, यानी वो तमाम सब इंस्पेक्टर जो 2016 में लगे थे उनकी सिलेक्शन कम appointment list जो है आज के दिन क्वॉश हो गई है। लेकिन जो कानूनी जाब्ता है वो ये कहता है कि CAT के ऑर्डर के बाद अब ये मामला अगर ये रिस्पोंडेंट्स जम्मू कश्मीर पुलिस चाहे या जो प्राइवेट रिस्पोंडेंट्स हैं, जो बाकी बच्चे हैं, जो बच्चे सिलेक्ट हुए हैं और जिनकी सिलेक्शन को चैलेंज किया गया था, वो बच्चे अगर चाहें तो अब वो हाई कोर्ट में गुहार लगा सकते हैं। लेकिन हाई कोर्ट में मामला डिवीजन बेंच सुनेगा, हाई कोर्ट में ये मामला सीधा डिवीजन बेंच के पास जाएगा और डिवीजन बेंच ही इस मामले को सुनेगा। लेकिन क्या ये प्राइवेट रिस्पोंडेंट्स हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे और क्या जम्मू कश्मीर पुलिस हाई कोर्ट जाएगी, इस पर भी आपके साथ जुड़ेंगे अगर इस मामले में ऐसी कोई डेवलपमेंट होती। दीजिए इजाजत, आदाब।